जिला पुलिस भले ही छोटे मोटे बदमाशों को पकड़कर अपनी पीठ थपथपा रही हो, लेकिन सीएम के आश्वासन के बावजूद साउथ रेंज में आपराधिक वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही हैं और पुलिस का सेवा, सुरक्षा व सहयोग का नारा बेमानी साबित होता दिखाई पड़ रहा है। इसी के चलते बीती रात फिर बदमाशों द्वारा बावल में हवाई फायर कर एक कपड़ा व्यापारी से 1 करोड़ रुपए की फिरौती मांगने का मामला सामने आया है। बदमाशों की यह सारी करतूत सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। इस घटना को लेकर जहां बावल के व्यापारियों में पुलिस प्रशासन के प्रति भारी रोष है, वहीं क्षेत्र के लोगों में दहशत का माहौल भी है।
करीब है भाई।
जी।
जैसे वो अंदर आया, भाई दादाजी मेरे को पहचानते हो?
जी।
मैंने भाई तू मुंह पर हटा के जब तो पहचानू, मैं खेड़ा का मूलिया का पोता हूँ, मूलिया उसकी जगह को लड़का।
हम्म। हम्म।
फिर बोला मेरे को 1 करोड़ रुपए चाहिए।
जी।
तो भाई करोड़ भी चाहिए, पर तू तो कौन है भाई तू?
हम्म।
और फिर उसने फायरिंग करी सीधी यहाँ।
हम्म।
इसके बाद दूसरी फायरिंग, मैं यहाँ बैठा था, यहाँ होता ना जब मैं यहाँ बैठा था जब तो पकड़ लेता उसको, छोड़ता नहीं।
हम्म। हम्म।
और दूसरा फायर फिर उसने
दूसरा फायर वो खाली गया ना, जब हम एकदम हम बोले चौहान ये भाई पकड़ो साला को, तो बस वो पकड़ो, भागने लगे। बाहर ये खड़े थे लड़का और ये प्रधान का लड़का, भाई ये भागे भी, फिर उसने वो फायर कर दिया, वो फायर चल
बाहर भी कितने फायर किए?
बाहर 3 फायर करे
पहले भी कोई किसी तरीके की आपके पास इंटीमेशन आई थी?
ना कोई इंटीमेशन।
उसका दूसरा साथी बाहर बाइक पे था।
इससे पहले कोई?
बहरहाल पुलिस ने पीड़ित व्यापारी की शिकायत पर अज्ञात बदमाशों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है और मामले की जांच शुरू कर दी है, लेकिन पुलिस अभी तक बदमाशों का कोई सुराग नहीं लगा सकी है।
हमें ये सूचना मिली थी कि एक दो तीन व्यक्ति एक कटरा बाजार में व्यापारी है, उसके पास आए। दो आदमी बाहर खड़े हो गए और एक आदमी ने अंदर जा कर के उसे व्यापारी से 1 करोड़ की फिरौती मांगी तथा एक फायर भी किया।
हम्म। तो सर क्या पता चल पाया अभी तक शुरुआती जांच में कि कौन लोग थे?
हाँ, जो इसमें है, इसमें आदमी आइडेंटिफाई हो चुके हैं जिन्होंने ये फायर किया है।
हम्म।
इनको 1-2 दिन में हम इनको गिरफ्तार कर लेंगे।
गिरफ्तार कर लो।
अब देखना यह होगा कि पुलिस आरोपियों को कब तक गिरफ्तार कर पाती है।